हेलो एवरीवन सो मैं हूँ किस्मत और आप सुन रहे हैं junooni mafia ki talab. तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर सेवनटीन। तेरी राह की हर एक मंजिल मुझ पर जाकर ख़त्म होगी। अब आगे। आरोही नूर और रीत के साथ कैंटीन में बैठी थी। आरोही का मुंह लटका हुआ था। उसने अपने दोनों हाथ टेबल पर रखे थे और हाथ से बेंच पर कुछ कुतर रही थी। रीत ने एक गहरी सांस ली और बोली, यार नूरी, समझाना इसे, क्या बोल रही है? कितनी ज़्यादा खुशी की बात है कि हम दोनों को एक ही कंपनी में इंटर्नशिप की जॉब मिल रही है और ये है कि मना कर रही है। नूर कुछ कह रही, इससे पहले ही आरो चल आरोही चलाकर उठी और बोली, तो क्या करूं? तुम्हें क्या लगता है मुझे ये नौकरी नहीं करनी? भाई मेरा भी सपना है किसी बड़ी कंपनी में जॉब करने का। रीत, तो फिर मना क्यों कर रही है? आरोही नूर के पास आई और उसे घूरते हुए बोली, अच्छा बेटा जी, जैसे आपको तो कुछ पता ही नहीं है, तुम्हारे कर्म की वजह से ही मेरा वो दीवाना जो मेरे पीछे पड़ा है उसका क्या। हाँ नूर, मतलब? आरोही टेबल पर बैठ गई और रौनी शक्ल लिए बोली, क्या डिसाइड हुआ था कि मैं कल से अपने घर में घर से एक कदम बाहर भी नहीं रखूँगी जब तक ऋषभ भैया नहीं आ जाते। पर अब तो मुझे कल इंटरव्यू देने जाना है और अगर पास हो गई तो रोज़ मुझे घर से निकलना पड़ जाएगा और अगर वो मुझ पर नज़र रखेगा तो। आरोही की बात सुन नूर और रीत दोनों ही चुप हो गई। आखिर बात तो सही थी उसकी। आरोही एक मामूली मामूली लड़की है और एक लड़की के लिए ये कैसे नॉर्मल हो हो सकता है कि कोई उसे स्टॉक कर रहा है या उस लड़की को हमेशा ऐसा आभास हो जैसे उसे कोई घूर रहा है, पर जब वो अकेली हो। ये सारी चीज़ें और अपने उन बेचैन एहसासों से आरोही काफ़ी परेशान थी और उसे बुरा भी लग रहा था। आखिर हर लड़के की तरह उसका भी सपना था कि वो एक बड़ी सी इंडस्ट्रीज़ में काम करे और अपने सपने पूरे करे, और जब ये मौका उसे खुद उसके पास खुद चलकर आया है तो वो चाह वो चाहते हुए भी उसे स्वीकार नहीं कर पा रही है। काफ़ी देर तक वो लोग चुप रहे। आरोही की आंखों में बेबसी के आंसू निकल पड़े। सच में गुस्सा आ रही थी आ रही थी उसे कि उसकी वजह से नूर और रीत भी अपसेट है। उसने अपने आंसू पोंछे और हल्का सा मुस्कुराते हुए बोली, तुम दोनों देखना, तुम मेरी तरफ़ से ऑल द बेस्ट, तुम ही जीतोगे माय लवली फ्रेंड्स. इतना कहकर आरोही अपना बैग उठाकर जाने लगी तो नूर ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे रोकते हुए बोली, नहीं, अगर तू नहीं जाएगी तो मैं भी नहीं जाऊँगी, मुझे भी नहीं करना ये काम। आरोही, नूर क्या बोल रही है? नूर, सही बोल रही हूँ, दोस्त हूँ तेरी, मेरी वो भी पक्की वाली, तो तुझे छोड़कर मैं कैसे आगे बढ़ूँ? नूर बात सुन आरोही की आँखों में आँसू आ गए। वो अपनी सच्ची दोस्त को बड़े प्यार से देखने लगी। वहीं रीत को चिंता होने लगी कि कहीं इन दोनों की वजह से उसे भी ऑफ़र को रिजेक्ट ना करना पड़े। वो परेशान हुए आगे आई और बोली, नूर पागल मत बनो, तुम्हें इसे समझाना चाहिए और तुम हो कि खुद ही पलटी मार रही हो। यार ज़रा सोचो, ये हमारे लिए कितना बड़ा मौका है, वरना लोगों को कहाँ कहाँ भटकना पड़ता है और तुम भी इसे टुकरा रही हो। रीत की बात, रीत ने अपनी बात इस तरह से कही थी कि उसकी बात सुन आरोही को बुरा लगने लगा। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसकी वजह से ये सब हो रहा है और वो अपने दोस्त का फ़ायदा उठा रही है, जो कि वो कभी सोच भी नहीं सकती थी, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं था। ये सब रीत की वजह से था। तभी रीत ने कहा, और आरू देखो, तुम्हें तो इस बात से खुश होना चाहिए कि तुम्हें नौकरी मिल रही है, जिससे तुम अब दिन भर अपने घर में नहीं रहोगी। जस्ट थिंक, क्या तुम्हारा वो दीवाना तुम्हारे घर नहीं आ सकता? और अगर तुम दिन भर ऑफिस में रही तो वो तुम्हें हाँ, तुम्हारे ऑफिस में थोड़ी ना आ जाएगा। और फिर कुछ दिन की तो बात है, तुम्हारे कृषभ भैया आ ही जाएँगे, फिर फिर बाद में वो सब संभाल सब सब सॉल्व कर देंगे। रीत के बाद रीत के बात सुन आरोही सोच में पड़ गई। आखिर कह तो वो, वो सही रही थी। क्या वो किसी किसी उसके डर से अपने इतने सालों के सपनों को तोड़ दे? अपनी मेहनत के बाद उसे ये मौका मिला मिल रहा है तो क्या वो इस इसे छोड़ दे? वो भी सिर्फ एक दीवाना आशिक की वजह से? नहीं, वो ऐसा नहीं कर सकती, कभी नहीं। तभी रीत ने कहा, बोलो आरोही, मानोगी ना मेरी बात? आरोही को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या जवाब दे। उसके एक हाँ पर उसका पूरा भविष्य टिका हुआ है। कुछ दिनों से उसकी पूरी ज़िंदगी झंड हो चुकी है। सब इतना जल्दी सब हो रहा है कि उसे कुछ सोच समझने का मौका भी नहीं मिल रहा। आरोही ने अपनी आँखें बंद की और ज़ोर से बोली, नहीं, मैं किसी से डरकर अपने सपने को नहीं छोड़ सकती। मैं ज़रूर ये करूँगी।
आरोही की बात सुन नूर और रीत के चेहरे पर एक मुस्कान खिल उठी। नूर ने आरोही को ज़ोर से हक करा और कहा, ये हुई ना मेरी आरू वाली बात। नूर के बात सुन आरोही फ़िक्र फीका मुस्कुरा उठी। हाँ भले ही उसने ये कह कहा था, पर अंदर ही अंदर उसे एक डर, एक बेचैनी तो थी ही। कॉलेज ख़त्म होने के बाद वो तीनों अपने अपने घर चले गई और कल के इंटरव्यू के लिए खुद को तैयार करने लगी। रात का समय। आरोही को आज बहुत अजीब सा लग रहा था। उसे अंदर ही अंदर एक ना जाने ऐसे, ऐसा आभास हो रहा था कि कल उसके साथ कुछ होने वाला है। आरोही के कोई भी एहसास उसे धोखा नहीं देते थे, वो कभी गलत नहीं होते थे। इस बात से अनजान की थोड़ी ही दूर पर कोई उसे अपनी बेकरार जुनून नज़रों से दीवानों की तरह देख रहा है। तभी एक ज़ोरदार हवा का झोंका आया। आरोही के लंबे रेशमी बाल हवा में लहराने लगे और उसके चेहरे पर आ गए। आरोही उन बालों को बड़ी अदा से अपने चेहरे से हटाने लगी। वहीं उसकी ऐसी हरकत देख थोड़ी दूरी पर एक घने पेड़ के पास खड़े रेशान ने देखा तो उसका दिल धड़क उठा। उसने अपने सीने पर हाथ रखा। उसकी नज़र बस एक दर्द आरोही को देखे जा रही थी। उसके चेहरे पर एक शैतानी मुस्कान तैर गई और उसने अपने सीने पर हाथ फिराते हुए बड़ी शिद्दत से बोला, अब तू जिस राह पर चल रही है वो मेरी है। तेरे रास्ते की हर एक मंजिल सिर्फ मेरे पास आकर ख़त्म होगी। इतना कह वो दीवानों की तरह फिर से बड़ी शिद्दत के साथ आरोही को देखने लगा। इस बात से अनजान आरोही अपने आने वाले कल के बारे में सोचकर बेचैन हो रही थी। अगले दिन आरोही, नूर और रीत तीनों ही मंदिर में कान्हा जी की मूर्ति के सामने अपने आने वाले भविष्य के लिए प्रार्थना कर रही थी। आरोही ने अपने हाथ जोड़े और मन में बोली, आरोही कान्हा आप तो सब जानते हैं ना, हमारे डर, हमारी ये बेचैनी की क्या वजह है। मैं नहीं जानती कि मेरे लिए क्या सही है क्या गलत, पर मुझे आप पर पूरा भरोसा है कि आज जो आप करेंगे वो सब ठीक करेंगे। इसलिए प्लीज़ आपकी इस क्यूट से भक्त पर अपना आशीर्वाद ज़रूर रखना और हाँ, उस शैतान को हमेशा मुझसे दूर रखना। आरोही जैसे ही झुकी कि तभी कान्हा जी के हाथ में से एक गेंदे का पुष्प नीचे गिरा। आरोही जैसे ही वो फूल उठाने को हुई कि तभी रीत ने आरोही का हाथ पकड़ा और उसे बाहर ले जाते हुए बोली, साढ़े साढ़े दस बज गए दोस्तों, जल्दी करो, ग्यारह बजे इंटरव्यू है। आरोही कुछ कह पाती या फूल उठा पाती इससे पहले ही रीत उसे मंदिर से बाहर खींचते हुए ले गई। आरोही का मन ना जाने क्यों बहुत विचलित हो गया। आरोही मंदिर को एक बार फिर देखती है और फिर कैब में बैठकर अपनी मंजिल की ओर बढ़ जाती है।
सो दोस्तों, क्या होगा आगे जानने के लिए बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। अरे रुकिए रुकिए, अभी कहीं मत जाइए, अभी दो चैप्टर्स दे रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चैप्टर एटीन आरोही का इंटरव्यू। अब आगे R S R group of industries and company. आसमान को छूती हवा से बात करती हुई एक बड़ी सी बिल्डिंग जो कि पूरी कांच की बनी हुई है, जिसके बैनर पर आकर्षक अंदाज में R S R group of industries and company लिखा है, जिसके दोनों तरफ जिसके दोनों तरफ पार्किंग के लिए ओपन एरिया है और इसके चारों तरफ कई बड़े बड़े मीनार हैं। उसके ठीक पीछे प्राकृतिक नीला समंदर बह रहा है। वो नज़ारा बेहद आकर्षक है, अगर कोई एक बार देखे तो बस देखता रह जाए। आरोही, नूर और रीत एक बड़ी सी लॉबी के अंदर बैठे थे। इस समय आरोही सब भूल चुकी थी। वहाँ की चकाचौंध देख आरोही को आरोही की आंखें में एक अलग सी चमक थी और होठों पे एक प्यारी सी मुस्कान। तभी रीत ने बड़ी बेसब्री से सामने की तरफ देखते हुए कहा, यार अरे यार कितनी कितनी देर वेट करना पड़ेगा, मुझे जल्दी अंदर जाना है। जब यहाँ बाहर सब इतना अच्छा है तो अंदर का तो क्या ही हाल होगा यार। गाइस। रीत की बात सुन आरोही और नूर नूर हंस पड़ी। आरोही, रीत वेट तो करना ही पड़ेगा, सब्र रखो, सब्र का फल मीठा होता है। ये कहकर आरोही बेहद हसीन तरीके से हंसने लगी। वही कोई था जो उसकी इस हंसी का कायल हो गया था। उसके दिल की बेकरारी बढ़ने लगी थी और ये कोई और नहीं हमारे माफिया साहब थे, जो कि अपनी बड़ी सी आलीशान कैबिन में बैठे अपने लैपटॉप की बड़ी सी स्क्रीन पर सिर्फ आरोही को देख रहे थे। रिशान ने बड़े जुनून से आरोही के चेहरे पर हाथ फिराया और कातिलाना अंदाज पे बोला, आखिर आ ही गई तू, खुद ब खुद मेरे करीब मेरे इस सिंगलचे में आ चुकी है, तो अब मैं कैसे मेरी जान को कहीं और जाने दूंगा, कैसे? इतना कहकर वो शैतान बड़े कातिल पर बेहद आकर्षक अंदाज में मुस्कुरा उठा और बस एक दर दीवानों की तरह आरोही को देखने लगा। वहीं आरोही को एक बार फिर वही एहसास हुआ। वो घबराकर चारों तरफ देखने लगी, जिस जिससे आरोही की नज़रें को तलाश थी वो वहाँ नहीं था। तभी नूर आरोही की आरोही को हिलाते हुए बोली, आरू क्या हुआ? आरोही ने एक गहरी सांस ली और ना में अपना सर हिला दिया। नूर कुछ कहती उससे पहले ही एक लड़की वाइट यूनिफॉर्म पहने उन तीनों के पास आई और बोली, बी रेडी, आपका नंबर आ चुका है, आप सब आ, मेरे साथ आइए। उस लड़की की आवाज़ से आरोही अपने होश में आई और खड़ी हो गई और फिर वो दो तीनों ही उस कान लड़की के पीछे जाने लगी। वो लड़की उन तीनों को लेकर एक बड़े से कैबिन के सामने गई और बोली, अब ती, अब आप तीनों अंदर चली जाएँ, हमारी हेड मैनेजर आपका इंटरव्यू लेंगे। इतना कहकर वो लड़की वहाँ से चली गई। आरोही, नूर और रीत तीनों ने एक दूसरे को देखा, फिर दरवाजे पर नॉक कर अंदर चली गई। उस कैबिन में एक बड़ी सी टेबल की डेस्क पर हेड मैनेजर समीक्षा लिखा हुआ था, जिसके आसपास एक वेल मेंटेन लेडी बैठी थी, जिसकी उम्र लगभग चालीस से पैंतालीस साल के आसपास की होगी। समीक्षा ने उन तीनों को अपने हाथों से सामने बैठने का इशारा किया तो आरोही बीच वाली कुर्सी पर बैठ गई और रीत और नूर उसके साइड में बैठ गई। समीक्षा ने उन तीनों के रिज्यूम्स चेक किए और बारी बारी उनसे सवाल भी करे। वैसे तो वो तीनों ही काफ़ी अच्छा इंटरव्यू दे रही थी, पर आरोही की बात करने का तरीका और उसका यूँ कॉन्फिडेंट होकर हर सवाल का जवाब देना समीक्षा को काफ़ी भा गया था। लगभग तीस तीस मिनट बाद तीस मिनट बाद तक इंटरव्यू चला। अब आरोही, नूर और रीत समीक्षा के जवाब का इंतज़ार कर रही थी। समीक्षा कुछ बोलती उससे पहले ही डेस्क पर रखा फ़ोन बजने लगा। समीक्षा ने जैसे ही कॉल उठाया उसके चेहरे के भाव बदल गए और वह हड़बड़ाकर बोली, यस यस बॉस, मैं ऐसा कर दूँगी। समीक्षा को यूँ घबराता देख रीत आरोही के पास आई और उसके कानों में बोली, अरे इसके चेहरे के रंग क्यों उड़ गए, अभी तक तो ठीक थी। आरोही, हम्म पता नहीं यार। तभी समीक्षा ने कॉल कट करा। आरोही ने उसे देखा और थोड़ा हिचकिचाते हुए कहा, सो मैम हम सिलेक्ट हैं। समीक्षा ने गहरी सांस ली और खुद को नॉर्मल कर मुस्कुराकर बोली, यस आप तीनों सिलेक्ट हैं एज अ इंटर्न। और हाँ मिस आरोही, जैसे कि मैंने आपके रिज्यूम को देखा है और आपका कॉन्फिडेंट को देख मैंने सोचा है कि आप इन दोनों की लीडर होंगी। एज अ इंटर्न आपके पास जो भी प्रोजेक्ट होंगे आप उसे आप लीड करेंगे और मिस नूर और रीत आपके अंडर वर्क करेंगी और असिस्ट करेंगी। और हाँ मिस आरोही, आपको हमारे बॉस को भी एक बॉस को भी असिस्ट करना होगा। समीक्षा की बात सुन आरोही खुश हो गई। उसके चेहरे पर बेहद बड़ी बेहद प्यारी सी मुस्कान आ गई। वहीं नूर भी आरोही के लिए बहुत खुश थी, पर रीत को थोड़ा बुरा लगा, पर उसे जॉब मिल गई इसलिए उसने इन सब चीज़ पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया।
इसके बाद समीक्षा ने उनकी सारी फॉर्मेलिटी पूरी की और बोली, आप तीनों कल से ज्वाइन कर सकती हैं। इस पर आरोही ने खुश होते हुए कहा, thank you so much ma'am. ये कहकर जैसे ही वो जाने के लिए उठी तभी समीक्षा ने उसे रोकते हुए कहा, एक मिनट, आपको इस फॉर्म पर भी अपने सिग्नेचर करने होंगे। आरोही, ये कैसा फॉर्म है? समीक्षा, ये कंफर्मेशन फॉर्म है, ये हमारे हर एक स्टाफ को दिया जाता है। इसमें कुछ कंडीशन है, अगर आप हमारी इंडस्ट्रीज़ में वर्क करते हैं तो आपको ये मानना होगा। एंड कंडीशन है ये है कि आप हायर होते हैं तो आपको पूरा एक साल यहाँ पर रहना हो रहना होगा, आप किसी दूसरी कंपनी में नहीं जा सकते। और अगर आपने ऐसा किया तो आपको पेनल्टी के तौर पर पूरे एक करोड़ कंपनी को देने होंगे। समीक्षा की आखिरी लाइन सुन आरोही हैरानी से बोली, पर ये कैसा रूल है? Samiksha, miss Aarohi, rules are rules, ये लीजिए, आप एक बार पढ़ लीजिए। आरोही ने उस फॉर्म को देखा, उस पर कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं था, जैसा जैसा समीक्षा ने कहा था वैसा ही पॉइंट्स उसमें ऐड थे। वैसे तो आरोही को इनसे कोई कुछ प्रॉब्लम नहीं थी, पर ना जाने क्यों उसका मन उसका साथ नहीं दे रहा था, उसकी बेचैनी बढ़ती जा रही थी। आरोही ने एक गहरी सांस ली और बोली, मैं अगर इस फॉर्म पर साइन नहीं करूँगी तो नहीं चलेगा। आरोही की बात सुन समीक्षा के चेहरे पर चिंता के भाव आ गए और वो थोड़ा परेशान होते हुए बोली, नहीं, आपको ये करना ही है होगा। वहीं नूर और रीत को इस बात से कोई आपत्ति ना थी, जिस वजह से उन दोनों ने उस फॉर्म पर साइन कर दिया। पर आरोही को अब भी अपने हाथ में पेन लिए खड़ी थी। उसके दिमाग में एक साथ कई सारे सवाल घूमने लगे। ना जाने उसका दिल नहीं मान रहा था, उसे एक डर लग रहा था, एक बेचैनी हो रही थी, वो ये साइन करे या ना करे। तभी रीत ने कहा, क्या हुआ आरू, साइन करो ना। आरोही, वो वो नूर, पर वो वो नहीं, कुछ नहीं आरू, हमें कौन सा कहीं और जॉब करनी है, तो साइन कर देना यार। इस पर आरोही कुछ समझ आरोही को कुछ समझ नहीं आ रहा था, वो अपने दोस्त की बात माने या अपने दिल की, पर अब वो इतना आगे आई है तो यहाँ से वापस जाना ठीक नहीं होगा। आरोही ने अपनी आंखें बंद करी और बोली, माता रानी प्लीज़ मेरा साथ देना। ये कहकर उसने उस पेपर पर साइन कर दिया, जिसे देख समीक्षा ने एक चैन की सांस ली। साइन करने के बाद आरोही, नूर और रीत कैबिन से बाहर निकल कर बाहर जाने लगी। तभी पीछे से कुछ काले कपड़े पहने हुए आदमी उनके सामने आकर खड़े हो गए और उनका रास्ता रोक लिया। आरोही ने उन सभी को देखा, तभी पीछे से एक आवाज़ आई, एक मिनट प्लीज़ रुकिए।
आवाज़ सुन वो तीनों पीछे मुड़ी तो सामने अर्श खड़ा था। आरोही रीत तो अर्श को नहीं पहचान पाई, पर जैसे ही नूर ने देखा वो उसे कैसे भूल सकती थी। वो अर्श को पहचान गई और उसे सवालिया नज़रों से देख सोचने लगी कि ये यहाँ पर क्या कर रहा है। पर अर्श की नज़रें तो इस वक्त आरोही पर थी, जो मासूमियत से कभी अपने पीछे खड़े गार्ड्स को देखती तो कभी अर्श को। अर्श आगे आया और बोला, आप मिसे मिस आरोही कौन है? आरोही थोड़ा हिचकिचाते हुए बोली, मैं हूँ Aarohi Shah. Arsh, okay so miss Aarohi, आपको हमारे साथ चलना होगा। बॉस यानी कि इस कंपनी के सीईओ आपसे मिलना चाहते हैं। अर्श की बात सुन आरोही हैरानी से बोली, पर मुझसे क्यों? मेरा मतलब है है अर्श। अरे फ़िक्र मत करिए, आप न्यू इंटर्न हैं और अब से आप बॉस के बॉस को असिस्ट भी करेंगी, तो बॉस इस सिलसिले में आपसे मिलना चाहते हैं। अर्श की बात सुन आरोही नूर और रीत को देखने लगी। उसे डर लग रहा था, ना जाने इस कंपनी का सीईओ उसे क्यों मिलना चाह रहा है, आखिर वो उसे क्या बात करना चाह रहा है। आरो आरोही को बिल्कुल भी नहीं जाना था। तभी अर्श ने एक बार फिर से कहा, प्लीज़ मैम चलिए। इस पर नूर ने कहा, रिलैक्स आरू, हम दोनों यही वेट करते हैं, जा तू जाकर आ, ओके। आरोही ने नूर को घूर कर देखा। नूर ने अपनी बत्ती से दिखा दी। अब बेचारी सी आरोही के पास कोई और चारा नहीं बचा था, जिससे उसने अपना सर झुकाया और अर्श के सामने जाकर खड़ी हो गई। एक पल के लिए तो अर्श भी अपने सामने खड़ी मासूम सी उस मासूम सी लड़की को देखने लगा। कितनी मासूम सी लड़की है और कहा उसका बॉस, ना जाने अब इस लड़की के साथ क्या होगा। उसने एक गहरी सांस ली और ऑर्डर के हिसाब से वो आगे की ओर और बढ़ गया और आरोही चुपचाप अच्छे बच्चे की तरह अपना सर झुकाए उसके पीछे पीछे चलने लगी। वहीं पीछे खड़ी रीत नूर से बोली, यार ये आरोही कितनी लकी है, पहली बार में ही ये लीडर बन गई। रीत की बात सुन नूर जो अर्श में खोई थी वो अपने होश में आई। उसने अपना मुंह बनाते हुए कहा, सिर्फ सिर्फ लक नहीं, उस पर इतनी काबिलियत भी है। नूर की बात सुन रीत ने कुछ नहीं कहा और बस जलन भरी नज़रों से उस ओर देखने लगी जहाँ आरोही गई थी। वहीं आरोही जैसे जैसे आगे जा रही थी उसके दिल की धड़कनें तेज़ होती जा रही थी। उसे एक अनजाना सा डर लग रहा था क्योंकि वो अर्श के साथ लिफ्ट से होती हुई एक अंडरग्राउंड जगह पर आ चुकी आ चुकी थी और वहाँ पर एक बड़ी सी सुरंग से होते हुए आगे बढ़ रही थी जहाँ पर सिर्फ और पीले रंग की मशालें जल रही थी। ये सब देख कर तो आरोही की हालत ख़राब हो गई। भला कौन सा बॉस ऐसी जगह पर रहता है। पर थोड़ा और चलने के बाद आगे की तरफ उजाला ही उजाला था। वहाँ पर सभी स्टाफ हाई टेक्नोलॉजी के साथ अपना वर्क कर रहे थे। वो बिल्कुल भी लापरवाही नहीं बरत सकते थे। अचानक उन उनका ध्यान सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने वर्क पर था। आरोही तो ये सब बस देखती रह गई कि तभी उसके कानों में अर्श की आवाज़ आई, जो उसे आगे चलने के लिए कह रहा था। आरोही फिर से उसके पीछे पीछे चलने लगी। आरोही उसके पीछे जाने लगी उस जगह से बस सबसे आखिरी में एक उस जगह के सबसे आखिरी हिस्से में एक बड़ा सा कांच का डोर था, जहाँ पर कई सारे कार्स खड़े थे। आरोही उन्हें हैरत में देखने लगी। वहाँ पूरा कैबिन कांच का था, बाहर से अंदर का कुछ नहीं दिख रहा था। इस वक्त इस बात से अजान आरोही उस सुंदर सी जगह को देख रही थी कि कोई कैबिन पे बैठा ज़रूर से उसे देख रहा है। तो कैसा लगा आपको आज का चैप्टर? कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड क्या आपको ये स्टोरी पसंद आ रही है?